नमस्कार दर्शकों, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मज़े में होंगे। दर्शकों, आज का जो हमारा वीडियो है वो आपके लिए आवश्यक होने वाला है। आज हम लोग बात करने वाले हैं सपने के बारे में, यानी कि स्वप्न शास्त्र के बारे में। मित्रों, सपने में अगर आप खुद को चोरी करते हुए देखते हैं तो ये सपना कैसा है, ये सपना अच्छा है या बुरा है? सवाल बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इसका जो उत्तर है वो जानना आपके लिए बेहद आवश्यक है। तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना चाहिए, लेकिन उससे पहले आपको वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और वीडियो के नीचे में आपको अपना नाम कमेंट कर देना है। उसके बाद वीडियो को बड़े ही ध्यान से सुनना है। तो आइए अब हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। मित्रों, सपने में अगर आप चोरी करते हैं तो ये सपना अच्छा बिल्कुल भी नहीं है। ये सपना शुभ नहीं, अशुभ यानी कि बुरा है। सपने में चोरी करना आपके मन के अंदर असंतोष को दर्शाता है। ये बता रहा है कि मानसिक रूप से आप ज़्यादा प्रसन्न नहीं हैं, मानसिक रूप से आप ज़्यादा खुश नहीं हैं और आपकी जो इच्छा है वो पूर्ण नहीं हो रही है। आप मन ही मन विचलित हैं, आपकी जो इच्छा है उसको पूर्ण करने में आप असमर्थ हैं। आपका समय, आपका भाग्य आपका साथ ज़्यादा नहीं दे रहा और इस कारण से आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा। हो सकता है तो इस सपने के बाद आपके जीवन में परेशानी कुछ बढ़ जाएगी, जो कि आपके नाराज़गी को कुछ दर्शाने वाली है। मित्रों, इस सपने के बाद आपके जीवन में पैसों की जो कमी है वो भी हो सकती है और अगर पहले से पैसों की परेशानी है, पैसों की कमी है, तो परेशानी बढ़ेगी और समय का साथ आपको बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। इस सपने के बाद अगर आपकी मित्र मंडली है, दोस्त हैं, तो उनके साथ में आपका संबंध भी खराब हो सकता है, इसकी संभावना बहुत ज़्यादा रहेगी। तो जहाँ तक पॉसिबल हो, जो भी करीबी लोग हों आपके, उनके साथ में अपने संबंध को आपको मजबूत करने का प्रयास करना चाहिए। आप में से जो भी लोग नौकरी करते हैं या व्यापार करते हैं, तो इस सपने के बाद आपको नौकरी के क्षेत्र में और अपने कामकाज व्यापार के क्षेत्र में सावधान होना होगा, क्योंकि कामकाज में आपको दिक्कतों का सामना, परेशानियों का सामना कहीं ना कहीं करना पड़ेगा। मित्रों, आप में से जो भी लोग सामाजिक कार्य करते हैं, समाज में हमेशा सक्रिय होते हैं, एक्टिव रहते हैं, अगर आप राजनीति करते हैं तो इस सपने के बाद आपको थोड़ा सावधान होना होगा, क्योंकि हो सकता है तो आपकी प्रतिष्ठा, इज्जत कहीं ना कहीं धूमिल होगी और समाज में आपको समस्या का सामना कहीं ना कहीं करना पड़ेगा। यानी कुल मिलाकर देखा जाए तो ये सपना बहुत ज़्यादा अशुभ यानी कि बुरा है और इस सपने को देखने के बाद आपके जीवन में परेशानी कहीं ना कहीं अवश्य होगी।
मित्रों, इस सपने के अर्थ को जानने के बाद आप चिंतित तो अवश्य हो गए होंगे, तो चिंता बिल्कुल भी नहीं करना है। इस सपने का एक उपाय है, अगर आप वो उपाय करते हैं तो आपको फ़ायदा होगा और जो परेशानी है वो अपने आप दूर हो जाएगी। इसका उपाय क्या है कि सपना देखने के बाद अगले दिन आपको हनुमान जी की पूजा करनी है, या फिर हनुमान जी के अलावा भगवान शनिदेव की पूजा भी अगर आप करते हैं तो इस सपने का जो प्रभाव है वो कहीं ना कहीं कम हो जाएगा और परेशानी भी कहीं ना कहीं कम होगी। मित्रों, उम्मीद करता हूँ सारी बातें स्पष्ट हो चुकी होगी। अगर आपके मन में कोई प्रश्न हो, कोई सवाल हो तो कमेंट कीजिएगा, आपकी सहायता अवश्य की जाएगी। वैसे मुझे उम्मीद है अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो को आपको हर जगह शेयर कर देना है। तो हम लोग मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। श्री राधे।